Hello health mate family and आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो cholesterol cholesterol को कैसे कम कर सकते हैं? cholesterol के बारे में आप सबको जानते होंगे, लेकिन उसको किन चीज़ों से आप ठीक कर सकते हैं? ऐसी पांच चीज़ें जो आप घर पर ही यूज़ कर सकते हैं, जो कि प्योर हैं, ayurvedic हैं। तो जानने के लिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन आपके एक लाइक के साथ। अगर आपका कोई डाउट रहता है या फिर पर्सनली आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हो। cholesterol के बारे में आप सब जानते होंगे, good cholesterol and bad cholesterol, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो भी चीज़ें और home remedies आप यूज़ करते हैं उनमें क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए? बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको बहुत सी चीज़ें यूज़ करने को बताते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि उनमें ध्यान कौन सी बातें रखनी चाहिए? मैं आपको आज बताऊंगी पांच चीज़ें जो कि आप हो सकता है पहले से ही जानते हो, लेकिन वो कितनी यूज़ करनी है और उनका ध्यान कैसे रखना है उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि अगर आप ये नहीं जानेंगे कि उन चीज़ों में ध्यान क्या रखना है तो वो असर नहीं करेंगी। पांच चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपके cholesterol लेवल को कम करने में मदद करती हैं और उनमें क्या-क्या आपको ध्यान रखना चाहिए। नंबर वन पर है लहसुन। लहसुन में ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि आपके cholesterol लेवल को कम करने में हेल्पफुल करते हैं। इसमें कितना खाएं, आप डेली दो कलियां छील करके खाएंगे, जो कि आपको खाली पेट खानी है। ध्यान आपको क्या रखना है कि जो भी आपको जो लहसुन की, अ, वटियाँ मिलती हैं, यानी कि टेबलेट्स आपको मार्केट में मिलती हैं, सप्लीमेंट्स आपको मिलते हैं, वो ना खाएं। आप कच्ची लहसुन की जो, अ, कलियां हैं उनको छील करके सुबह खाएं। बहुत से लोगों को ये एलर्जी करती है। अगर आपको भी एलर्जी कर रही हो तो इसको आप छोड़ दें। एक बार खाने में आपको पता चल जाएगा कि ये एलर्जी कर रही है या नहीं कर रही है, तो इस बात को ध्यान में रखें। नंबर टू होता है नींबू। नींबू जो होता है वो आपको खाने के लिए बोला जाता है क्योंकि इसमें बहुत अच्छे फाइबर्स पाए जाते हैं, जो भी आपके डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें हेल्पफुल होता है। कॉन्स्टिपेशन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनमें हेल्पफुल होता है। cholesterol के लेवल को कम करता है। खट्टे जो फ्रूट्स होते हैं उसमें ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया जो होती है उसको तेज़ करते हैं और cholesterol को घटा, घटाते हैं। लेकिन कितना खाएं, गुनगुने पानी के साथ सुबह आप खाली पेट एक नींबू के रस को ले सकते हैं। खाली पेट आपको ल-, लेना है, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि ये जो अगर आप ayurvedic मेडिसिन्स ले रहे हैं वहाँ पर खट्टा बंद होता है, या फिर आप किसी भी तरीके की मेडिसिन ले रहे हैं, ऑलरेडी आपको कोई और प्रॉब्लम है जिसके कारण आप दवाइयाँ ले रही हैं, तो वहाँ पर आपको खट्टी चीज़ें खाने के लिए मना किया जाता है। कुछ ऐसी दवाएँ होती हैं एलोपैथिक में भी कि उनमें ये, अ, केमिकल रिएक्शन हो सकता है, उसकी वजह से हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ सकती है, तो उस कंडीशन में स्ट्रोक भी हो सकता है। तो आपको पहले ध्यान ये रखना है इस चीज़ में कि आपने देख तो लिया है कहीं से, लेकिन आपको ज़रूरी ये है कि अपने डॉक्टर से पूछ करके लें कि ये मैं दवाइयाँ ले रहा हूँ कि इस पर मैं नींबू खा सकता हूँ। इस तरीके से आपको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। नंबर थर्ड पर है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देते हैं cholesterol को कम करने में, लेकिन आपको ये पाँच से दस ही खाने चाहिए। इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि जो घी तेल में भुने हुए होते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स होते हैं, उनको आप ना खाएँ, वो आपको हाई ब्लड प्रेशर कर सकता है। और आप उसको भिगो करके खाएँ और उसको छील करके सुबह खाली पेट खाएँ, वो ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और आप ज़्यादा ना खाएं। और अगर आप कोई भी काम नहीं करते हैं, कोई भी फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, तो आपको पाँच से बिल्कुल ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, ये आपका मोटापा बढ़ा देता है। तो आपको यही चीज़ ध्यान रखनी है। नंबर फोर पर है ओट्स। ओट्स में जो बीटा ग्लूकोन पाया जाता है वो आपकी हेल्प करता है, जो भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है या फिर डाइजेशन रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है, cholesterol में हेल्पफुल होता है, cholesterol को कम करता है। आप अगर इसको तीन महीने तक खाते हैं तो आपको, आप अगर रिपोर्ट्स कराते हैं तो आपको ज़रूर कमी मिलेगी, लेकिन आपको कितना खाना चाहिए इस बात को ज़रूर ध्यान रखना है। तीन ग्राम बीटा ग्लूकोन की ज़रूरत होती है हमारे शरीर शरीर को। अगर आप डेली एक कटोरी ओट्स या फिर दो स्लाइस ओट्स ब्रेड खाते हैं, दो स्लाइस ओट्स ब्रेड एंड तीन ग्राम हमारे शरीर को चाहिए, तो आप एक कटोरी खा सकते हैं। इसके बाद आपको ध्यान क्या रखना है कि इससे खाने से बहुत सारे लोगों को गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, गैस की प्रॉब्लम हो जाती है जिसके कारण शरीर कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि उनको ना डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। जो बीटा ग्लूकोन होता है वो पेट को फुला सकता है उनके। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आप को अगर ये रिएक्शन कर रहा है तो आप इसे छोड़ दें। नंबर फाइव पर है सोयाबीन और दालें। जो सोयाबीन और दालें होती हैं, अंकुरित अनाज, आपने देखा होगा कि cholesterol को कम करने में बहुत हेल्पफुल होता है, आप भी यूज़ करते होंगे। लेकिन आपको कितना खाना चाहिए, क्वेश्चन ये है। अठारह ग्राम फाइबर की एक शरीर को ज़रूरत होती है, तो आप एक कटोरी दाल या फिर आप स्प्राउट्स ऐड करके आप उसमें ले सकते हैं और नमक नमक ऐड करिए ताकि आपके शरीर में वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए नमक के साथ। तो इस तरीके से आप ले सकती हैं। एक कटोरी उबला हुआ सोयाबीन, सोया मिल्क, दही या फिर जो टोफू होता है उसको आप ले सकती हैं, उससे ज़्यादा आप ना लें। और इसमें ध्यान क्या रखना है कि यूरिक एसिड की अगर प्रॉब्लम आपको है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम हो जाती है और जिसके कारण जो प्रोटीन होता है वो नुकसानदेही होता है शरीर के लिए, तो उस कंडीशन में आप इसको नहीं खा सकते हैं। यूरिक एसिड की प्रॉब्लम आपको गाउटी अर्थराइटिस में मिलेगी, या फिर अगर आपको डॉक्टर ने बताया हुआ है कि आपको ज़्यादा प्रोटीन चीज़ें नहीं खानी है तो उस कंडीशन में भी आपको ये नहीं खानी चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आप सब समझ गए होंगे। मेरा यहाँ पर ये मकसद था कि आपको cholesterol के बारे में मैंने पांच चीज़ें भी बता दी हैं और उनमें ध्यान क्या रखना चाहिए, ये चीज़ें कोई नहीं बताता है। शायद आपको पांचों में से चार चीज़ें जो होंगी वो पता होंगी कि ये हमें cholesterol को कम करने में हेल्प करेंगी, लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि किस कंडीशन में नहीं खाना चाहिए, कितनी क्वांटिटी में नहीं खाना चाहिए। तो मैंने cholesterol पे और भी वीडियोस बनाए हुए हैं, आप मेरे चैनल पर विजिट करके पा सकते हैं। लेकिन ये एक नए तरीके का वीडियो है जिसमें आप, मैंने आपको बताया है कि ध्यान क्या चीज़ रखनी है वो आपको कोई नहीं बताता है। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे नए वीडियो का अपडेट तुरंत मिल जाए। और हाँ, खुश रहें, मस्त रहें और स्वस्थ रहें। Thank you.